मेरे साथ एक प्रैंक हुआ था, मैं वाटर बॉल प्रैंक कर रहा था, तो वो मुझे हमेशा याद रहेगा और वो कभी भूलूंगा नहीं मैं उसे। उसमें मेरे साथ ऐसे सीन हो गए थे कि जिसकी वजह से मैं उसे भूल नहीं पाता हूँ और पब्लिक समझ गई होगी, उनको पता है मेरे साथ कौन सा प्रैंक था। वो वाटर बॉल प्रैंक है, आप मेरा देखिएगा जाके तो आपको पता चल जाएगा। वो मैं आज तक भी नहीं भूल सका हूँ। तो वो मुझे मना किया गया है इसकी स्टोरी सुनाने को, इसलिए मैं स्टोरी भी नहीं सुना रहा आपको।
कोई बात नहीं आसिम।
अल्लाह ताला मैं एक शो लेके आ रहा हूँ, बहुत अच्छा शो है और ज़रूर देखिएगा आप लोग उस शो को। मेरे मैं आपके चैनल की तवस्सुत से भी बता देता हूँ, मेरा इंशाअल्लाह ताला सन्नाटा की बैठक के नाम से एक शो आ रहा है, आप लोग देखिएगा। उसमें मैं पूरे पाकिस्तान से सब यूट्यूबर्स को बुलाऊंगा अपने शो के अंदर और इंशाअल्लाह आपको भी बुलाऊंगा, आप भी आइएगा मेरे शो में। हाँ, बस मेरा शो शुरू है, वीडियो किसी टाइम भी इंशाअल्लाह डलेंगी वो। भाई आपके चैनल के बारे में मैं ये कह सकता हूँ कि आप मेहनत करते रहें, ये Shades Of Usman तरक्की करेगा, आपकी मेहनत रंग लाएगी इंशाअल्लाह ताला, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और अच्छा काम कर रहे हैं आप, लोगों के इंटरव्यू कर रहे हैं, लोगों से पूछ रहे हैं अपने बारे में, अपने चैनल के बारे में, बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। बहुत अच्छा चैनल है Shades Of Usman, आप लोग देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और इनकी हौसला अफजाई करिए कीजिएगा और इनको कमेंट्स, अच्छे अच्छे कमेंट्स लिख के दीजिएगा। आपके एक कमेंट से और एक सब्सक्राइब से किसी का भला होता है, किसी को फ़ायदा होता है, तो ख़ुशी से आपको करना चाहिए। तो आप उस्मान को देख सकते हैं, तो इसके लिए तो ज़रूर आपको सब्सक्राइब करना चाहिए और इसकी हौसला अफजाई भी करें, हिम्मत अफजाई भी करें, जिस तरह भी आप लोग कर सकते हैं। तो इनके चैनल को ASIM SANATA कह रहा है, आप लोग ज़रूर देखिएगा, विज़िट कीजिएगा इनके चैनल को, ताकि इनको ये खुशी हो कि सन्नाटा भाई के साथ बैठे तो कुछ मज़ा आया।
अस्सलाम वालेकुम my lovely friends, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जैसे कि Shades Of Usman की टीम आज हाज़िर हुई एक नई वीडियो के साथ। आज हम मौजूद हैं प्रैंक्स की दुनिया के बेताब बादशाह ASIM SANATA भाई के साथ मौजूद हैं। ये किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम,
सर पहले तो हम बहुत शुक्रगुजार हैं, आपने इतना अपने कीमती वक्त में इतनी मसरूफियात के बावजूद हमारी Shades Of Usman की टीम को आपने टाइम दिया इंटरव्यू के लिए। Sir thank you so much.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई बात नहीं, ऐसी टाइम दिया आपको, आपने मोहब्बत से बोला, मैंने आपको मोहब्बत से बुलाया, तो क्या कहते हैं, बाकी कोई मसला नहीं है इसके अंदर। और सुनाए, कैसे हैं आप? ठीक हैं?
अल्लाह का शुक्र है सर,
कैसा जा रहा है आपका चैनल?
अल्हम्दुलिल्लाह सर, अच्छा जा रहा है आपकी दुआओं से।
आप पूछ सकते हैं, क्या पूछना है आपको।
जी सर, कुछ सवाल हैं <laughs> तो कुछ, कुछ तो सवाल नहीं है। देखिए सर, आपसे पहले ये पूछना चाहूँगा, 193 सब्सक्राइबर तक का सफ़र कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको?
193 सब्सक्राइबर का सफ़र में कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा।
दरअसल मैं मैं जब एक चैनल के साथ काम करता था ना, तो जब मैंने अपना नया चैनल बनाया तो मैं उस चैनल के ज़रिए से सारी चीज़ें सीख के आया था और परेशानियाँ और मुश्किलात सब मैंने वहाँ उठा ली थी। फिर जब मैंने अपना चैनल बनाया, मुझे एक अच्छी टीम मिल गई और मुझे वैसे कोई परेशानी नहीं हुई चैनल के अंदर यहाँ 193 तक पहुँचने में। बीच में अभी मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो गया हूँ, बीमारी की वजह से मैं अपने चैनल पे काम नहीं कर सका, तो मेरा चैनल भी थोड़ा नीचे चला गया। लेकिन फिर से मैं अब माशाल्लाह सही हो रहा हूँ और मैं इंशाअल्लाह ताला आगे काम करूँगा और अपने चैनल पे दोबारा से मेहनत करूँगा। मैं प्रैंक के अलावा और कुछ भी करना चाहता हूँ, वो आप लोग देखिएगा स्क्रीन पे जब मैं करूँगा।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा आसिम भाई, आपके नाम के साथ लफ्ज़ सन्नाटे की क्या वजह है? इस लफ्ज़ को रखने का मकसद क्या था, सन्नाटा लफ्ज़ रखने का?
यार सन्नाटा दरअसल मैं इसके बारे में आपको सब कुछ तो नहीं बता सकता, लेकिन सन्नाटा जो है ना पब्लिक को बहुत पसंद है।
जी जी।
तो जो मेरे व्यूअर्स हैं, जो मुझे देखते हैं लोग, उनको ये नाम मेरा बहुत पसंद है, तो इसलिए मेरा नाम सन्नाटा ही पड़ गया। पूरी दुनिया के लोग मुझे आसिम से अब कम जानते हैं, सन्नाटे के नाम से मुझे सब जानते हैं। छोटे छोटे बच्चे भी मुझे सन्नाटे के नाम से जानते हैं और बुज़ुर्ग बुज़ुर्ग जो है हमारे वो भी जानते हैं इसी नाम से।
ठीक ठीक। अच्छा, प्रैंक्स करने का इरादा कैसे आया? ऐसी क्या चीज़ थी जिसके बाद आप प्रैंकस्टर बन गए?
प्रैंक करने का इरादा तो नहीं था कोई, तो बस किसी ने मुझसे एक प्रैंक कर लिया, वो प्रैंक हमारा माशाल्लाह से हिट हो गया, तो फिर हम सोशल मीडिया स्टार बन गए। ASIM SANATA बन गया, मैं प्रैंक स्टार बन गया। एक प्रैंक मेरा हिट हुआ था, उसकी वजह से फिर पब्लिक ने मुझे देखना शुरू कर दिया, फरमाइशें शुरू कर दी, अपनी अपने अंदर की दिल की बातें करनी शुरू कर दी। उससे मुझे बहुत मज़ा आया, बहुत सारे नए दोस्त मिले मुझे, इसकी वजह से बहुत सारे लोगों से ताल्लुकात बने मेरे, और जो लोग मुझे कभी बुलाते नहीं थे उन लोगों ने भी बुलाना शुरू किया, मुझे मिल मुझसे मिलना शुरू किया। तो प्रैंक मेरी लाइफ नहीं है, मैं वैसे अलग से कोई काम करता हूँ, अपनी जॉब करता हूँ, और जो है ना प्रैंक मैं शौक़ शौक़ में बनाता हूँ, ये लोगों को पसंद है इस वजह से, और लोग मुझे बहुत पसंद करते हैं, इसलिए मैं उनके लिए बनाता हूँ प्रैंक।
जी आसिम भाई, thank you. आपका कंटेंट के मुतालिक ख़ुद आप सोचते हैं या कोई कंटेंट राइटर रखा हुआ है आसिम भाई आपने?
कभी कभी तो कंटेंट मैं खुद ही बना लेता हूँ और राइटर नहीं रखा हुआ हमने कुछ। हम मेरी पूरी टीम जो है ना, सब लड़कों को बोला हुआ होता है कुछ ना कोई आइडिया अपने ध्यान में रखना, तो लड़के आइडिया लेके आते हैं, हम लोग उसी आइडिया को फॉलो करते हैं तो बना देते हैं हम। लिखत में कुछ नहीं होता, यानी कि पहले से लिख के रखा हो, प्री प्लानिंग है कि ये करेंगे। प्रैंक दरअसल लिख के नहीं हो सकता। प्रैंक करने के लिए आपको बस ऐसे डायरेक्ट जाना है, बस आपका दिल मजबूत होना चाहिए और आप में मार खाने की ताकत होनी चाहिए। बाकी प्रैंक बहुत अच्छा बन जाएगा अगर आप ये दोनों चीज़ें आपके साथ होंगी तो प्रैंक बहुत अच्छा बनेगा। तो इसलिए
ठीक ठीक ठीक।
ख़ुद आप किस प्रैंक से मुतासर हैं आसिम भाई?
यार दरअसल मैंने तो अपने सारे प्रैंक बनाए, मैं तो माशाल्लाह से अगर सारे चैनलों से मिलाएंगे तो मेरे ढाई तीन सौ प्रैंक हैं। काफ़ी चैनलों से मैंने काम किया है, तो मुझे तो सभी अच्छे लगते हैं यार अपने प्रैंक। मैं किसी एक को भी ये नहीं कह सकता कि मुझे अच्छा लगता है, मुझे सब अच्छे लगते हैं प्रैंक अपने।
ठीक ठीक। नहीं मतलब ये कि आसिम भाई कि कोई आप तो प्रैंक्स करते हैं माशाल्लाह, कोई आप जिसको देख के आप बहुत मुतासर हो, जो प्रैंक स्टार हो, ये मतलब मेरा।
मेरे साथ एक प्रैंक हुआ था, मैं वाटर बॉल प्रैंक कर रहा था, तो वो मुझे हमेशा याद रहेगा और वो कभी भूलूंगा नहीं मैं उसे। उसमें मेरे साथ ऐसे सीन हो गए थे कि जिसकी वजह से मैं उसे भूल नहीं पाता हूँ, और पब्लिक समझ गई होगी, उनको पता है मेरे साथ कौन सा प्रैंक था। वो वाटर बॉल प्रैंक है, आप मेरा देखिएगा जाके तो आपको पता चल जाएगा। वो मैं आज तक भी नहीं भूल सका हूँ। तो वो मुझे मना किया गया है इसकी स्टोरी सुनाने को, इसलिए मैं स्टोरी भी नहीं सुना रहा आपको।
<laughs> कोई बात नहीं आसिम भाई, ठीक है। पाकिस्तान में प्रैंक्स के मुतालिक चेक एंड बैलेंस होता है, इस हवाले से कोई होता है चेक एंड बैलेंस प्रैंक्स के हवाले से आसिम भाई?
चेक एंड बैलेंस के हिसाब से ये है कि देखें, काम करने निकलते हैं हम, काम कोई सा भी हम प्रैंक शूट कर रहे होंगे ना, मेहनत हम सब पे करते हैं, सारे प्रैंक पे जो भी काम करते हैं, कैमरे के आगे जब हम आते हैं तो बहुत मेहनत करते हैं। तो कभी-कभी काम बहुत अच्छा हो जाता है हमसे, और कभी-कभी ऐसा होता है जिसमें थोड़ा सा स्लो होता है, उसमें मज़ा नहीं आ रहा होता इतना, तो फिर कभी अच्छा कभी बुरा, उसी को चेक इन बैलेंस कर लेते हैं हम लोग इसी तरह कि बस देखने वाले खुश रहें।
खुश रहे।
हाँ,
ठीक ठीक। आपका आप क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं प्रैंक्स के वजूद का पाकिस्तान में आसिम भाई?
प्रैंक का जो मुस्तकबिल है ना, वो देखें, प्रैंक स्टार तो बहुत सारे हैं, लेकिन प्रैंक का वजूद ज़्यादा देर का नहीं है, बस थोड़े अरसे में ये आगे पीछे होने लग जाएगा। कब तक आप प्रैंक करते रहेंगे, कब तक करते रहेंगे, आइडियाज़ आपके पास ख़त्म हो जाएंगे। तो बस आप, आपका एक मकसद होना चाहिए कि आप कॉमेडी करें और लोगों को हंसा सकें। तो ज़रूरी नहीं वो प्रैंक करके करें या किसी में भी करें। अब प्रैंक तो एक हद तक है, जब तक मेरे में ताकत है मैं प्रैंक करूँगा। और प्रैंक रियल करेंगे तो आपको मज़ा आएगा, फेक करेंगे तो आपको मज़ा नहीं आएगा। फेक में आपको खुद मज़ा नहीं आ रहा होगा, करने में मज़ा नहीं आ रहा होगा आपको। रियल में मज़ा आता है। रियल आप कब तक करते रहेंगे, कब तक मार खाते रहेंगे, कब तक पिटते रहेंगे। एक हद है मार खाने की सबकी, सबकी बर्दाश्त की। मैंने और Nadir Ali ने तो बहुत मार खाई है, तो हम थोड़े मजबूत हो गए हैं जो अभी तक चल भी रहे हैं। आगे जो है ना रियल प्रैंक करने वालों के लिए बहुत परेशानी का वक्त है। और प्रैंक एक वक्त आएगा ख़त्म हो जाएंगे, सब लोग अलग अलग कॉमेडी कर रहे होंगे, अलग अलग प्रोग्राम चला रहे होंगे, अलग अलग काम कर रहे होंगे। तो बहरहाल जब तक चल रहा है प्रैंक का मुस्तकबिल है, उससे हम लोग फ़ायदा उठा सकते हैं, उठा लेते हैं, और आगे चल के देखेंगे क्या होगा। पर ट्रैक तो चेंज करना है, इस ट्रैक पे तो ज़्यादा नहीं चल पाएंगे, लेकिन चेंज करेंगे। बाकी देखते हैं किस तरह चेंज करते हैं, आवाम खुश रहे वो ट्रैक लेके आएंगे बस।
ठीक ठीक।
हमारे नाज़रीन को अपने बारे में कुछ बताएं। आसिम भाई उसे बताने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ बताना चाहें आप।
भाई मैं इनके नाज़रीन को ये बता सकता हूँ, मैं ASIM SANATA हूँ और क्या कहते हैं, मैं एक प्रैंक स्टार हूँ और मेरी लाइफ है बहुत अच्छी थी, बच्चे हैं मेरे, मेरी एक टीम भी मेरे बच्चों की तरह है, सब लोग मिल के मेरे साथ मोहब्बत से काम करते हैं बहुत और बड़ा मज़ा आता है मुझे। बस इसी तरह से मेरी ज़िंदगी गुज़र रही है। मैं अपनी नौकरी और अपने प्रैंक की शूटिंगों में मसरूफ़ रहता हूँ और इसी से लोगों को खुश करता रहता हूँ। बहरहाल चल रहा है ये मुस्तकबिल है प्रैंक का, चलता रहेगा इंशाअल्लाह ताला और सब लोग मेहनत करेंगे तो कामयाबी मिलती रहेगी इंशाअल्लाह।
अच्छा आसिम भाई, लास्ट सवाल, मज़ीद मुस्तकबिल में आपका क्या प्लान है, क्या क्या प्लान है?
मज़ीद मुस्तकबिल में ना मैं प्रैंक भी करता रहूँगा और आहिस्ता आहिस्ता और काम कर रहा हूँ। मैंने काम को आगे बढ़ाया है इंशाअल्लाह ताला। मैं एक शो लेके आ रहा हूँ, बहुत अच्छा शो है और ज़रूर देखिएगा आप लोग उस शो को। मेरे मैं आपके चैनल की तवस्सुत से भी बता देता हूँ, मेरा इंशाअल्लाह ताला सन्नाटा की बैठक के नाम से एक शो आ रहा है, आप लोग देखिएगा। उसमें मैं पूरे पाकिस्तान से सब यूट्यूबर्स को बुलाऊंगा अपने शो के अंदर और इंशाअल्लाह आपको भी बुलाऊंगा, आप भी आइएगा मेरे शो में। हाँ, बस मेरा शो शुरू है, वीडियो किसी टाइम भी इंशाअल्लाह डलेंगी वो वीडियो।
अच्छा आसिम भाई, जाते जाते हमारे इस चैनल के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे नाज़रीन से?
भाई आपके चैनल के बारे में मैं ये कह सकता हूँ कि आप मेहनत करते रहें, ये Shades Of Usman तरक्की करेगा, आपकी मेहनत रंग लाएगी इंशाअल्लाह ताला, आपको बहुत अच्छा लगेगा और अच्छा काम कर रहे हैं आप, लोगों के इंटरव्यू कर रहे हैं, लोगों से पूछ रहे हैं अपने बारे में, अपने चैनल के बारे में, बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। बहुत अच्छा चैनल है Shades Of Usman, आप लोग देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और इनकी हौसला अफजाई करिए कीजिएगा और इनको कमेंट्स, अच्छे अच्छे कमेंट्स लिख के दीजिएगा। आपके एक कमेंट से और एक सब्सक्राइब से किसी का भला होता है, किसी को फ़ायदा होता है, तो ख़ुशी से आपको करना चाहिए। तो आप उस्मान को देख सकते हैं, तो इसके लिए तो ज़रूर आपको सब्सक्राइब करना चाहिए और इसकी हौसला अफजाई भी करें, हिम्मत अफजाई भी करें, जिस तरह भी आप लोग कर सकते हैं। तो इनके चैनल को ASIM SANATA कह रहा है, आप लोग ज़रूर देखिएगा, विज़िट कीजिएगा इनके चैनल को, ताकि इनको ये खुशी हो कि सन्नाटा भाई के साथ बैठे तो कुछ मज़ा आया।
जज़ाकल्लाह आसिम भाई, आप बहुत ज़िंदा दिल इंसान हैं और माशाअल्लाह आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और हमारी दुआएं मौला पाक से कि आपको कामयाब करे और तरक्कियाँ अता फ़रमाए। हमारी दुआएं आपकी, मैं दिल से दुआ करता हूँ आपके लिए, क्योंकि आपने हमारे इस चैनल के लिए अपने अपना कीमती वक्त निकाला और हमें इंटरव्यू दिया आपने, और आप ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मौला अली पाक का कौल है कि अगर आपको कोई देख के हंसता भी है तो ये भी सदका जारी है, आप लोगों को हंसा रहे हैं, ये भी एक सदका जारी है।
आप भी हंसा रहे हैं तो ये भी लोगों को सदका जारी है। ये भी अगर हमें को देख के हंसते हैं तो ये भी सदका जारी है। हम भी अब मुझे भी हम जाते हैं कभी इंटरव्यू देने तो लोग मुझे देख के हंसते हैं तो मैं कहता हूँ कोई बात नहीं, मुझे देख के लोग हंस रहे हैं तो एक सदका जारी है। तो कोई मसले, हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। अब अल्लाह आपको कामयाब करे और हम बहुत आगे जाते थे, बहुत शुक्रगुजार हैं आपके, आपने कीमती वक्त में से निकाल के हमें टाइम दिया। अल्लाह के सनाटा भाई का ऑपरेशन भी हुआ हुआ है कमर का, लेकिन इनके बावजूद इन्होंने हमें इंटरव्यू दिया, टाइम दिया, हमके बहुत शुक्रगुजार हैं। आप इनके चैनल को भी, ASIM SANATA भाई को भी सपोर्ट करें, उनका जो आने वाला शो है उसको भी आप सपोर्ट करें। फिर हम मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। कैमरा मैन अब्दुल रहमान के साथ Shades Of Usman को टीम को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।